प्रेदितों के कामों का वर्णन 28वा अध्याय जब हम बच निकले तो जाना कि यह टापू मिलीते कहलाता है और उन जंगली लोगों ने हम पर अनोखी कृपा की क्योंकि मेहे के कारण जो बरस रहा था और जाले के कारण उन्होंने आग सुलगा कर हम सब को ठहराया। जब पॉलुस ने लकडियों का गठा बटोर कर आग पर रखा तो एक सांप आच पाकर निकला और उसके हाथ से लिपट गया। जब उन जंगलीों ने सांप को उसके हाथ में लटके वे देखा तो आपस में कहा सचमुच यह मनुश्य हत्यारा है कि यदिपी समुद्र से बच गया तो भी न्याय ने जीवित रहने न दिया। तब उसने सांप को आग में जटक दिया और उसे कुछ हानी न पहुची। परंतु वे बाट जो होते थे कि वे सूज जाएगा या एका एक गिर के मर जाएगा। परंतु जब वे बहुत देव तक देखते रहे और देखा क उसका कुछ भी नहीं बिगला तो और ही विचार कर कहा यह तो कोई देरता है। उस जगह के आसपास पुबलियूस नाम उस टापु के प्रधान की भूमी थी। उसने हमें अपने घर ले जाकर तीन दिन मित्रभाव से पहुनाई की। पुबलियूस का पिता ज्वर और जब ऐसा हुआ तो उस टापु के बाकी बिमार आए और चंगे किये गए और उन्हों ने हमारा बहुत आदर किया और जब हम चलने लगे तो जो कुछ हमें अवश्य था जहाच पर रख दिया। तीन महिने के बाद हम सिकंद्रिया के एक जहाच पर चल निकले जो उस टाप दियुस कुरी था। तक हमारी भेट करने को निकल आए जिन्हें देखकर पॉलुस ने परमिश्वर का धन्यवात किया और धारस बांधा। जब हम रोम में पहुँचे तो पॉलुस को एक सिपाही के साथ जो उसकी रखवाली करता था अकेले रहने की आग्या हुई। तीन दिन के बाद उसने यहोदियों के बड़े लोगों को बुलाया और जब वे इखटे हुए तो उन से कहा हे भाईयो मैंने अपने लोगों के या बापदादों के विवारों के विरोध में कुछ भी नहीं किया तो भी बंधुआ होकर यरुशलेम से रोमियों के हाथ सौपा गया। उन्होंने मुझे अपने लोगों पर कोई दोश लगाना था इसलिए मैंने तुम को बुलाया है कि तुम से मिलूं और बाचीत करूं क्योंकि इसराइल की आशा के लिए मैं इस जंजीर से जकड़ा हुँ। उन्होंने उससे कहा ना हमने तेरे विश्य में यहोदियों से चिथ्या पा के विरोध में लोग बातें कहते हैं। तब उन्होंने उसके लिए एक दिन ठहराया और बहुत लोग उसके यहां इखटे हुए और वह परमेश्वर के राज्य की गवाही देता हुआ और मूसा की विवस्था और भवश्ड़क्ताओं की पुस्तकों से यिश्यू के विश उसके इस एक बात के कहने पर चले गए कि पवित्र आत्मा ने ये शाया भश्ड़क्ता के द्वारा तुमारे बाबदादों से अच्छा कहा कि जाकर इन लोगों से कहें कि सुनते तो रहोगे परंतु न समझोगे और देखते तो रहोगे परंतु न बूजगे क्योंकि इन इन लोगों का मन मोटा और उनके कान भारी हो गए और उन्होंने अपनी आखें बंद की हैं। ऐसा ना हो कि वे कभी आखों से देखें और कानों से सुनें और मन से समझें और फिरें और मैं उन्हें चंगा करूं। सो तुम जानो कि परमेश्वर के इस उद्धार की कथा अन्य जातियों के पास भेजी गई है और वे सुनेंगे। जब उसने यह कहा तो यहुदी आपस में बहुत विवात करने लगे और वहां से चले गए। और वह पूरे दो वर्ष अपने भाले के घर में रहा और जो उसक के पास आते थे उन सब से मिलता रहा और बिना रोक टोक बहुत निडर होकर परमेश्वर के राजी का प्रचार करता और प्रभुईश्मसी की बातें सिखाता रहा।